असलामु आलीकूम और रहमतु लाही वबरकातु हूँ मुझे एक क्वेशन पूछना था उपसे कुरान के बारे में जैसा कोई कहता है कि जो कुरान हिफ्ज करते हैं तो कल क्यामत के दिन उनके वालिदेन उनके वालिदेन को ये तो कॉल आती रहती है और मुझे डिस्टर्मिन्स होती है ताज पहनाया जाएगा और उनसे पूचा जाएगा कि तुमारा मतलब वो जो जहनुम में गए होंगे उनके रिष्टदार तो वो शिफारिश करेंगे जो कुरान हिफ्ज किये है तो ये कुरान हिफ्ज करने पे मतलब क्या वाकई हमारे वालिदेन को ताज पिनाए जाएगा ये इसके बारे में क्या है प्लीज आप हमको बता सकते है जजा कि ल्ला खेरन टसीरन अमाबाद आप देख रहे हैं नूटी विजदा और मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्त फ़हमद आकिलिस से पहले कि मैं अपने सवाल का जवाब दूँ ये एक फिल्टर हम मुझे हमारे एक दोस्त हैं अब्दर्जाक सहाब केनड़ा में उनकी तरफ से तोफा वो माशालला तोफे के तोर पर बहुत सारी चीजें हमारे चैनल को गिफ्ट करते रहते हैं और आज जो उनकी तरफ से कीमती तरीन मुझे दो तोफे मिले हैं मैं अल्ह की रसूल से लिए के हदीश के मताबग मन लम याश्कुरिन नास तो बह्ते हैंनल दो लुट का शूकर आदा नहीं करता वो लाह का भी शूकर आदा नहीं कराता तो मैं ऑ्लाख के बाद हब्द्र अजाच सहाब आपका शूकर आदा करना चाहता हूं ये जो फिल्टर है इस फिल्टर के में जो performance है या presentation है वो पहले से बहतर होगी और आज ये भी मुझे हार्डिस्क भी भाइब रजाक की तरफ से मिली है उन लोगों का बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं जो इस चैनल की real की हड़ी हैं सपोर्ट करते हैं और इस चैनल के साथ अपने तावन को जब भी मौका मिल है उने हैं वो हमें फरामोश नहीं करते हैं हमें याद रखते हैं अपनी दॉआउं में भी और इस चैनल की जो ज़रूट आगा जहाँ जहाँ इसला होगी वहाँ वहाँ अब्रजाग साहाब या महतरमा आपका नाम आप मेशालों से तहसीन अन्वर्स साहिबा आपका भी बड़ा ताउन रहता है इस चैनल के जॉइन मेंबर्शिप आपने इख्तियार की हुई है तो मैं आप दोनों का और बलके हर उस सपोर्ट करता है बेहद ममनून और मशकूर हूँ आज जो यह सवाल आया है बड़ा एहम सवाल है सबसे पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ शेख मुस्तफा की महफिल में उनसे यही सवाल पूछा जा रहा है शेख मुस्तफा बिन अल्यादुव यह क्या कह रहे है मा मन करा रहा ल्कुरान वाअ मिल अबे अल्हिव रसूंस लेख से एक हदीज है जिसके वज़ा से यह सवाल पैदा हुआ है कुल उल्बिसा यूमल कियामती ताजन दौओहु अकुल उल्बिसा उस शख्स को जिसने कुरान करीम को हिफ्स किया है उसको कियामत के दिन एक ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी मिन दौई शमस सूरज की रोशनी को भी मद्धम करती हुई होगी और उसके वालदेन को ताज से नमादा जाएगा ताज पहना जाएगा वो दुनिया के तमाम ताजों य खजानों पर भारी होगा और आप जब वालदेन को ये ताज पहनाया जाएगा तो पूछा जाएगा कि इसकी क्या वजा रही कि हमें ये ताज और ये खुबसूरत तुफा अल्लह रिव तो ले तुमने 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 तुम्हारे बेटेने जो टुम्ह रिवस किया है उसकी वग्या से है इन्न हादल हदीस शेखी फर्मा रहे हैं कि फी सनद ही दुआफुन। तो ये हदीस इसके बारे में जईफ रिवायत है। यही सवाल पूछा जा रहा है डॉक्टर खालिद अलमुसले से, कदर तफसील से, मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। मुहतरमा तहसीन साहिबा, मुहतरमा तहसीन साहिबा, जैसे आपने सवाल किया है, एक खातून खालिद अलमुसले से यही सवाल कर रही है। ऐसे बहुत सारी रिवायात पेश की जाती है, कि हाविज कुर्ण सत्तर लोगों को जहन्म से निकलने, निया निकलवाने का सबब बनेगा, उनको शिवात, उनकी शिवात खुबूल की जाएगी। क्या ऐसी कोई हदीस वारिद हुई है, एक हदीस में ये भी बताया जाता है, कि सत्तर के बजाए दस आद्मियों का तजकिरा है, क्या वो हदीस भी वारिद हुई है, सुनते हैं ये खाँने लुए लगाने का आदानी का सहामानी का अानी जाता हैं, ये लगाता है, क्याता है, लिवात खुए iliार लुएमानी लेकिन ये भी हदीस जाइफ है जिसमें ताज का जिकर है और ये भी हदीस किसी हदीस से सही से थाबित नहीं है कि उसके वालदेन को ताज पहना जाएगा और यही बात कुरान पढ़ने की इस सलसले में जरसर बेशमार अहादीस आई है शिक मकबूल असलफी अहमद सलफी ये कहते हैं कि क्तुछंद अहादीस जो जज़्इफ रिवायाथ हैन। वो भी आपके खिदमत पेश करने की साधत हासल कर रहे हैं। नमबर एक, वो हाफिज कुरान जो इसकी हलाल करदा अश्या को हलाल और हराम करदा अश्या को हराम करता है, वो अपने घराने के दस अफराद जिन पर जहन्नम वाजब हो चुकी होगी सिफारिश करेगा. इस तरह की रिवायत है, जामबर जामबर बाली ने इसे जामबर अश्या को हराम करता है, वो अपने घराने के दस अफराद जिन पर जहन्नम वाजब हो चुकी होगी सिफारिश करेगा. खुद अमआम तुरमिजी रहमत ल्या आले इस हदीश को बयान करने के बाद लिखते हैं. अलमा अल्बाणी ने भी इस अथीश को जईफ प्र जार दिया है. तो जो जो दुनो अधादीश के बारे में, यह‐लि-आल्ब का इत्फाक है, यह अहादीश सही नहीं है. सही मसलिम में हदरतِ अबू अमामा रदिय लाह उताल आनों बयान करते हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लालाई ले विस्त्यव को बयान फरमाते हुए सुना قرآن पढ़ा करो इसलिए कि कियामत के दिन ये अपने पढ़ने वालों के लिए ये अपने पढ़ने वाले साथियों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा अल्लाह रब लालमीन अल्हम्दुल्लाह हाफ़ अकुरान और कारी अकुरान की बड़ी फजीलत सही अहादीस में मौझूद है लेकिन हमें जईफ अहादीस की कत्वी जरूरत नहीं है कि हम उन से कोई फाइदा हासल करें और उन से उनकी वज़ा से नशर और इशात ऐसे पगामात को करें जो के जईफ रिवायात पर मबनी हो हदरत अुमर फारूख रदिल्लाव ताला अनु ये फरमाये करते थे उस शखस के बारे में जिसके सीने में कुरान महफूज होता है न उसको कहा करते थे इसने तो उस चीज़ को महफूज कर लिया है जो नबी करीम सल्लाव लिए या नबी पर नाजल हुई थी तो ये इस दर्जे का हामिल शखस हो जाता है और कुरान करीम के याद करना उसको पढ़ना और उस पर अमल करना ये बड़ी बाई से साधत बात है और लेकिन ये कहना के जहन्नम से निजात वो शखस हाफिज कुरान अपने रिषदारों को जहन्नम से निजात दिला पाएगा शिफायत कर पाएगा इस जिमन में कोई भी सरीह और सही रिवायत मौजूद नहीं है कुछ उल्मा ने हमारे हैं मैंने दारुन दियूबंद की वेब साइट पर भी देखा है तो इस हदीस को अबुद आउद वगेरा ने जो रिवायत किया है जिसे शेख मुस्तफा और खालिद अल्मा अल्मा अल्बानी रहमतुला आले ने भी उनको जईव करार दिया है तो दारुन दियूबंद का मौकिफ यह है कि उस थीस को चूँके उनके यहां बहुत से अलमा के यहां फजाले आमाल में चद आखादिश है जो कि उनके यहां मक्बूल होती है बहराल यह हदीसे पाल्हाई अनमें दोनों की दोनों यह जो जो रुशने में जो रवायात पैश क्षिकी जाती है वो सबके सब जौफ पाय जाता है अल्ला से दौा है कि लुआ रब रालमीन हमें खुरान और सुन्नत पर अमल करने वाला बनाए और अल्ला ताला इस चैनल को सही अहादीस के करने शर करने वाला बना दे आमीन या रब रालमीन उसलाम उल्यकुम वराहन तौलाही वबरकातु वबा अगसलना मिं पबलिक इला रिजालन बुद इलिएं फसानु आहला जिक्र इन कुनतुम ला तादलामूर बिल्बायना वाल्जुबर 21. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون 22. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخصف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون 22. ترجمة نانسي قنقر